Hello everybody, I am Deepika from LearnoHub, एक ऐसा फ्री लर्निंग प्लेटफॉर्म जहां पर आप पढ़ सकते हैं maths, science, SST absolutely for free only at LearnoHub.com। तो बच्चों, आज हम आ गए हैं अपने नेक्स्ट लाइव में जहां पर हम बात करेंगे हाउ डू Organisms Reproduce के सेकेंड पार्ट की। तो बेसिकली फर्स्ट पार्ट में हमने पढ़ा था एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और आज हम बात करने वाले हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की। तो sexual reproduction in plants as well as in animals, right. तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि कौन-कौन से बच्चे हैं आज हमारे साथ। Okay, hi PK education, hello Gurleen, hello Payal. So I hope all of you are doing good and you have studied the first part of this chapter very carefully और I hope कि डाउट्स सारे के सारे क्लियर हो गए होंगे। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना सेकंड पार्ट। तो सेकंड पार्ट में जैसे कि मैंने आपको फर्स्ट, अ, जब हमने फर्स्ट पार्ट डिस्कस किया था तो मैंने आपको बताया था कि ये जो चैप्टर है ना, इसकी प्रायोरिटी काफ़ी ज़्यादा हाई है, ठीक है। तो 3 से 6 क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड होते हैं और 5 नंबर के क्वेश्चंस अगर इस चैप्टर से अगर आप बोलो कि आते हैं या नहीं आते हैं तो आने के बहुत ही हाई चांसेस हैं। 5 मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Then, uh, talking about the number of marks, तो 7 टू 12 मार्क्स के क्वेश्चंस इस चैप्टर से पूछे जाते हैं। तो देख लो, अगर हमारा बायो 25 मार्क्स का है और उसमें टोटल सीधे के सीधे 12 नंबर का अगर पेपर यहाँ से आ जाता है तो how important is it, right. और वो भी हम एक, एक यूनिट की बात करें, एक चैप्टर की बात कर रहे हैं। So this is a super duper important chapter. Now, uh, हमने, uh, अगर इस चैप्टर की, uh, की बात करते हैं तो इसमें पॉलिनेशन है, कॉन्ट्रसेप्टिव मेथड्स हैं, then hormonal changes in boys and girls, then coming to female reproductive system, male reproductive system, उसके बाद difference between sexual and asexual reproduction, then coming to, uh, जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ा था तो उसमें yeast, um, then hydra, then amoeba और वेजिटेटिव प्रोपगेशन जो है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनसे प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो जैसा कि आपको पता है हम क्या करते हैं, हम पूरे चैप्टर को पढ़ते हैं डिटेल में और साथ ही साथ हम कुछ क्वेश्चंस भी लेते हैं और वो क्वेश्चंस वही होते हैं जो प्रीवियस ईयर्स में आए होते हैं। तो अब हम चलते हैं सबसे पहले अपने फर्स्ट टॉपिक की तरफ, दैट इज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो coming on to the topic sexual reproduction, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता क्या है उससे पहले मैं एक बार देख लेती हूँ कि कौन-कौन से बच्चे और आगे हैं। Hi, start, so Payal already started. Hi Mariam, Hello hello Kuldeep, okay. तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो it involves two parents, right. तो दोनों पेरेंट्स के गैमीट्स जो हैं वो मिल के बनाते हैं एक नया individual, so that is sexual reproduction. तो इनमें अगर हम बात करते हैं कि क्या होता है, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होता है कि दोनों पेरेंट्स से गैमीट्स आएँगे, वो आपस में फ्यूज़ करेंगे और वो जाइगॉट बनाएँगे और वही जाइगॉट डिवाइड करके एक नया इंडिविजुअल बना देगा। तो इनमें इस केस में जो एक इंडिविजुअल होता है उसके सेल्स जो हैं वो डिवाइड करते हैं। जैसे अगर हम ह्यूमंस की बात करें तो मदर से एक गैमीट होता है, एक फादर का गैमीट होता है और दोनों में होते हैं टोटल 23 क्रोमोसोम्स, ठीक है। तो एक में 23, दूसरे में 23। जब ये मिल जाते हैं तो एक डिप्लॉयड सेल बन जाता है जिसमें 46 क्रोमोसोम्स होते हैं। तो इस सेल के अंदर ना बड़ा सारा मटेरियल होता है जिसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है, दैट इज़ डीएनए। ये जो डीएनए है ना, बेसिकली जब सेल डिवाइड कर रहा है तो ये डीएनए जो है ये कॉपी होता है। जब ये डीएनए कॉपी होता है तो उसकी वजह से आती हैं, उसकी वजह से जो कंटेंट है सेल के अंदर वो बनता है और उस डीएनए के एक फुल अमाउंट में बन जाने के बाद सेल जो है वो डिवाइड कर जाता है। तो सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ डीएनए ही डुप्लीकेट हो रहा है, डीएनए के डुप्लीकेट होने के साथ साथ सेल में बाकी जो कंटेंट है वो भी डुप्लीकेट होता है। अब अगर हम एक सेल की बात करें तो हमने सेल ऑलरेडी पढ़ रखा है, तो सेल के अंदर बहुत सारे सेल ऑर्गेनेल्स भी होते हैं, राइट right? सेल के अंदर साइटोप्लाज्म भी होता है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो किसी भी सेल को अगर सर्वाइव करना है तो वो सारी चीज़ें उस सेल को चाहिए। तो बेसिकली यही सारी चीज़ें जो हैं ये आ, खुद को डुप्लीकेट करती हैं और एक सेल दो में डिवाइड हो जाता है। अब जब ये सेल डिवाइड होता है, जब यहाँ पर डीएनए की डुप्लीकेशन हो रही है, तो कई बार क्या होता है, बहुत ज़्यादा नहीं, ये जो डीएनए के कॉपी का प्रोसेस है ना, ये बहुत ही एक्यूरेट प्रोसेस है। बहुत रेयरली ये देखा गया है कि कोई चेंज आता है डीएनए सीक्वेंस में, बहुत कम एरर के चांसेस हैं। लेकिन जब ये एरर आते हैं तो इन्हीं एरर की वजह से आती हैं वेरिएशंस। तो धीरे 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 जब ये वेरिएशंस एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन को भेजी जाती हैं तो धीरे धीरे वो एक वेरिएशंस जो है ये फाइनली इवोल्यूशन करती हैं, एक नई स्पीशीज़ को इवॉल्व करती हैं। क्लियर? तो ये जो डीएनए में एरर है ना, ये भी कहीं ना कहीं बड़ा इंपॉर्टेंट है, ताकि कुछ मतलब हो सकता है कि जो वेरिएशंस हो वो इतनी यूज़फुल ना हो, बट उससे बहुत सारी यूज़फुल वेरिएशंस भी आती हैं। क्लियर? तो जल्दी से बताओ कि इतना सा समझ आया, ये जो जिस्ट था हमारा रिलेटेड टू सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, क्या ये आपको समझ आया या नहीं आया? मैं गुरलीन बिल्कुल ठीक हूँ और आप कैसे हो? Okay, good evening Shivangi, right, yes, good evening Subhashini, good evening drawing Rapunzel, wow. अच्छा, जब हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात कर रहे हैं तो हम बोल रहे हैं कि इसमें दो गैमीट्स होते हैं, ठीक है, एक होता है मेल गैमीट और एक होता है फीमेल गैमीट, राइट। तो ये जो मेल और फीमेल गैमीट होता है ना, इसमें क्या होता है, इन ये जो गैमीट्स होते हैं ना, ये कैसे होते हैं? देखो, ये बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है, बहुत ही छोटी सी लाइन है, लेकिन इसको सुनना ध्यान से। क्या है कि एक जो गैम, अब हमारे पास क्या है, हमारे पास हैं दो गैमीट्स, राइट। तो एक जो हमारा गैमीट है, राइट, वो होगा नॉन मोटाइल, ठीक है। दोनों गैमीट्स में से एक गैमीट नॉन मोटाइल होता है और यूजुअली वो क्या करता है, उसका फंक्शन होता है फूड को स्टोर करना, ठीक है, उसका काम होता है फूड के स्टोरेज का। वहीं पर जो हमारा दूसरा गैमीट होता है वो होता है मोटाइल और उसका काम क्या होता है, उसका काम होता है मूव करके दूसरे गैमीट तक पहुंचना। क्लियर? तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ मैंने आपको बताई है, लेकिन ये आपको याद रखनी पड़ेगी, भूलना नहीं है, ठीक है। तो चलो हम आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, और जो नेक्स्ट टॉपिक है तो हम स्टार्ट करने वाले हैं reproduction in plants, right, sexual reproduction in plants. तो एसेक्सुअल भी हम पढ़, पढ़ चुके हैं, जैसे हमने वेजिटेटिव प्रोपगेशन पढ़ा था, तो वहाँ पर जो नेचुरल मेथड्स थे उनसे क्या हो रहा था, रिप्रोडक्शन हो रही थी प्लांट्स में, but this is the sexual reproduction in plants. तो अब सीधी सी बात है कि अगर प्लांट्स को सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करना है तो उनके पास दो गैमीट्स होने चाहिए, एक फाद, एक मेल गैमीट और एक फीमेल गैमीट, करेक्ट। तो ये जो दोनों गैमीट्स हैं ये दोनों होते हैं कहाँ पर, फ्लावर्स में। तो जो रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है एंजियोस्पर्म्स का वो होते हैं कहाँ पर होते हैं, फ्लावर्स में। तो एक फ्लावर के स्ट्रक्चर को थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो ऐसा कुछ हमारा एक फ्लावर दिखाई देता है। अगर आप इस फ्लावर को, जैसे आप हिबिस्कस का फ्लावर लो, उसको थोड़ा सा खोल के देखो तो बहुत ही क्लियरली आपको ये सारे पार्ट्स दिखेंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पर ये ग्रीन लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं सबसे नीचे, राइट। इनको हम बोलते हैं sepals, right. So they are the sepals, clear. जो कलरफुल से पत्तियां होती हैं फ्लावर में उन्हें बोला जाता है पेटल्स, और इन दोनों को क्या बोलते हैं हम, एक्सेसरी पार्ट्स। मतलब कि रिप्रोडक्शन में इनका कोई एज सच डायरेक्ट कोई रोल नहीं है, बेसिकली इनका रिप्रोडक्शन में रोल नहीं है, लेकिन दे आर इम्पॉर्टेंट, ठीक है। कैसे हैं हम डिस्कस करेंगे।
Then the next part of the flower is stamen. तो अगर आप ये जो ग्रीन कलर के स्ट्रक्चर हैं और ऊपर से लोब है, बाइलोब्ड सा स्ट्रक्चर है ऊपर, अगर आप इसको ध्यान से देखो ना तो ये जो ऊपर बाइलोब्ड सा स्ट्रक्चर है इसे बोला जाता है एंथर, और ये जो एक डंडी सी है ना, एक स्टॉक सी है, इसे बोला जाता है फिलामेंट, और दोनों को मिला के जो नाम दिया जाता है that is stamen. So there is a stamen which is the male reproductive part of the flower, and this male reproductive part of the flower is composed of anther and filament. Clear? अब आते हैं हम अपने लास्ट पार्ट पे, that is the carpels, right, या हम इसको पिस्टल भी बोलते हैं। तो ये वो पार्ट है फ्लावर का, that is the female reproductive part. ये पार्ट तीन हिस्सों में डिवाइडेड होता है, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी। तो ऊपर से नीचे की तरफ चलो। सबसे पहले आपको ये एक यहाँ पर स्वॉलन सा पार्ट दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा ऐसे थोड़ा फ्लैट सा पार्ट दिखाई देता है, that is the stigma. Clear? उसके बाद एक लंबी सी नेक लाइक स्ट्रक्चर आपको दिखाई देता है, दैट इज द स्टाइल। और फाइनली वो एंड होता है एक स्वॉलन पार्ट पे which is called as the ovary. Clear? So these stigma, style and ovary, they together make up the female reproductive part which is called as the carpel or the pistil. Clear? तो आई होप ये आपको क्लियर हुआ है, ठीक है। तो इन दोनों पार्ट्स को हम एक साथ बोलते हैं रिप्रोडक्टिव पार्ट्स। तो एक है एक्सेसरी पार्ट्स और एक है रिप्रोडक्टिव पार्ट्स। तो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स कौन से हैं? They are stamen and carpels. तो ये दोनों जो पार्ट्स हैं ना, reproductive parts, they are directly involved in reproduction. वहीं पर अगर हम एक्सेसरी पार्ट्स की बात करते हैं जो कि क्या है, सेपल्स एंड पेटल्स, तो उनका बेसिकली काम है, पेटल्स का, अ, सेपल्स का काम है कि ये वाला जो पार्ट है, अगर आप देखो तो ये नीचे है, तो इनका कहीं ना कहीं काम है कि इस पूरे फ्लावर को ना इंटैक्ट रखना। अगर आप कभी उसको खोलना भी चाहो ना तो आप देखोगे कि बड़ी इजीली वो खुलता नहीं है। वो क्या कर रहा है, वो ओवरी को भी प्रोटेक्ट कर रहा है, और ये जितने भी पार्ट्स हैं, सेपल, अ, पेटल्स है, स्टेमन्स है, कार्पल्स है, इनको इंटैक्ट रखता है, एक दूसरे मतलब जोड़ के रखता है, ठीक है। वहीं पर अगर हम पेटल्स की बात करें तो पेटल्स होते हैं कलरफुल, बहुत ही सुंदर। आप जब भी किसी फ्लावर को देखते हो तो किस चीज़ से अट्रैक्ट होते हो? आप होते हो उस फ्लावर के कलर से। कलर कौन दे रहा है? पेटल्स दे रही हैं। तो ये वही पेटल्स हैं जो कि इंसेक्ट्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करती हैं। और इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करने की क्या ज़रूरत है, तो ये हम पढ़ेंगे कि क्या ज़रूरत है, ठीक है। तो बेसिकली उनको पॉलिनेशन करानी है, तो वो क्या होता है that we will discuss. So these are the four parts, four main parts in the structure of a flower. And let me tell you this structure is very important. इस पे आपको कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो अगर हम इस स्ट्रक्चर को देखें तो यहाँ पर है एक फिलामेंट, और फिलामेंट के ऊपर क्या है, फिलामेंट के ऊपर है एक लोब जैसा, बेसिकली ना एक ऐसा बाइलोब्ड स्ट्रक्चर होता है and this is called as anther. ये जो एंथर होता है ना, ये वही जगह है जहाँ पर मेल गैमीट बनता है, राइट। तो यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर बनेगा मेल गैमीट, राइट। अब ये जो मेल गैमीट है ना, ये इसी एंथर में बनता है, यहीं से मैच्योर होके रिलीज होता है, क्लियर। वहीं पर अगर आप इस वाले पार्ट को देखो तो इसमें सबसे पहले है स्टिग्मा। ये एक फ्लैट सा ऐसे आपको, अ, स्ट्रक्चर ऐसे देखने को मिलेगा। इसका काम है कि जब यहाँ से एंथर, यहाँ से पॉलन ग्रेन्स रिलीज हुए या मेल गैमीट रिलीज हुआ, तो बेसिकली मेल गैमीट तो रिलीज नहीं होता है, बट, अ, मोस्ट एक्यूरेटली आप ये बोल सकते हो कि पॉलन ग्रेन्स रिलीज करता है ये, ठीक है। तो ये पॉलन ग्रेन सबसे पहले स्टिग्मा पे जाके यहाँ पर लैंड करते हैं और फाइनली जो स्टाइल होता है, जो नेक लाइक स्ट्रक्चर होता है, उससे बनाते हैं पॉलन ट्यूब, और फाइनली वो पहुँच जाते हैं कहाँ पर, ओवरी में, जहाँ पर होता है फीमेल गैमीट। क्लियर? तो इतना आई होप आप सबको समझ आ गया है। तो जल्दी से मुझे बताओ कि क्या इतना स्ट्रक्चर और उनके पार्ट्स के फंक्शंस आपको समझ आए कि नहीं आए, जल्दी से बताओ मुझे। ओके, तो समझ आए। What is a pollen tube? तो pollen tube Vanshika will discuss, ठीक है। तो अभी ये एक, अ, जस्ट ए जिस्ट था, अभी हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। गुड इवनिंग शुभान, अ, सुभाषिनी। ओके, तो I hope this is clear to you. Okay, तो अब हम आते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। अगर हम फ्लावर को ध्यान से देखें तो कई फ्लावर्स होंगे जो जिसमें आपको मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स दोनों देखने को मिलेंगे। दैट इज आपको स्टेमन भी देखने को मिलेगा और आपको पिस्टल भी देखने को मिलेगा। So those flowers are called as bisexual flowers. For example hibiscus या मस्टर्ड, अ, का पौधा देख लो, उसका फ्लावर देख लो, तो ये होते हैं बाइसेक्सुअल फ्लावर्स, राइट। वहीं पर अगर आप यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स की बात करो, यूनी मीन्स वन, तो उसमें एक ही सेक्स ऑर्गन होगा, आइदर स्टेमन्स होंगे या फिर पिस्टल होगा, दोनों नहीं होंगे। For example papaya and watermelon. तो लेट मी टेल यू, ये एग्जाम्पल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो, अ, जो भी बाइसेक्सुअल फ्लावर्स होते हैं उनमें बहुत सारे, अ, मतलब उनमें बहुत चांसेस होते हैं सेल्फ पॉलिनेशन के, और जो यूनिसेक्सुअल होते हैं उनमें हमेशा क्रॉस पॉलिनेशन ही होती है, ठीक है। तो चलो देखते हैं, पॉलिनेशन हम डिस्कस करते हैं। तो उससे पहले पॉलिनेशन होता क्या है सबसे पहले, तो अगर हम पॉलिनेशन की बात करें तो पॉलिनेशन बेसिकली क्या है, transfer of pollen grain from anther to the stigma, right, of the flower. तो हमने पढ़ा था कि एक फ्लावर है, ठीक है, तो उस फ्लावर में ना हमें ये हमें थोड़ा थोड़ा ठीक सा नहीं बना है, फिर से बना लेते हैं एक बार। तो हमें स्टिग्मा देखने को मिलता है, ठीक है, So this will be the female reproductive part जिसमें नीचे जाके ओवरी होगी और यहाँ पर कहीं मेल गैमीट हमें देख, फीमेल गैमीट देखने को मिलेगा। वहीं पर हमें यहाँ पर स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर्स मिलेंगे जिनके ऊपर लोब्स होंगे, ठीक है। ये जो नंबर ऑफ, uh, uh, क्या बोलते हैं स्टेमन्स है ना, ये वेरी करते हैं फ्लावर्स में, ठीक है। अलग-अलग फ्लावर्स में अलग-अलग नंबर के, अ, ये स्टेमन्स होते हैं, ठीक है। तो बेसिकली जब यहाँ पर एंथर से क्या होगा, पॉलन ग्रेन्स रिलीज होंगे, तो ये पॉलन ग्रेन आके यहाँ पर लैंड करेगा स्टिग्मा पे। तो ये जो प्रोसेस है इसको बोलते हैं हम क्या, पॉलिनेशन। तो सिंपल है, transfer of pollen grain from anther to stigma of a flower. So that is what, that is a, that is called as pollination, right. तो बहुत ही सिंपल था, आई होप क्लियर हुआ होगा। अब हम बात करते हैं टाइप्स की। तो अगर आप टाइप्स देखो तो दो तरह की पॉलिनेशंस देखी जाती हैं simply, that is self pollination and cross pollination. तो सेल्फ पॉलिनेशन क्या होती है, जब एक फ्लावर है, जब एक बाइसेक्सुअल फ्लावर है, उसमें male gamete, male, uh, reproductive part भी है और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी है। जब एक ही फ्लावर के अंदर पॉलिनेशन होती है, तो अगर आप देखो कि इस फ्लावर से पॉलन ग्रेन्स रिलीज हुए और इसी फ्लावर के स्टिग्मा पे वो जाके लैंड हो गए, तो दैट इज सेल्फ पॉलिनेशन। वहीं पर एक और केस भी है सेल्फ पॉलिनेशन में, दैट इज कि ये एक प्लांट है, इस प्लांट में यहाँ पर एंथर्स मैच्योर हुए और एंथर मैच्योर होने के बाद पॉलन ग्रेन रिलीज हुए, पॉलन ग्रेन रिलीज होने के बाद उसी प्लांट के किसी दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा पे वो पॉलन ग्रेन्स जाके लैंड कर गए, ठीक है। So that is also self pollination. तो ये दोनों तरह की, अगर एक ही प्लांट में पॉलन ग्रेन्स का ट्रांसफर हो रहा है, so that is self pollination. वहीं पर अगर एक प्लांट के से एंथर, अ, ने रिलीज किए बहुत सारे पॉलन ग्रेन्स और वो दूसरे प्लांट के स्ट-, अ, फ्लावर के स्टिग्मा पे जाके लैंड किए, so that is cross pollination, ठीक है। तो आई होप इस डायग्राम से आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा कि सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन में डिफरेंस क्या है। क्लियर। अब ये पॉलिनेशन जो होती है ना, पॉलिनेशन बहुत सारे एजेंट्स होते हैं जो पॉलिनेशन में हेल्प करते हैं। तो पॉलिनेशन में जैसे इंसेक्ट्स हैं, जब इंसेक्ट, कोई भी एक इंसेक्ट है वो एक फ्लावर पे बैठता है, ठीक है, तो हो सकता है कि वहाँ पर पॉलन ग्रेन्स हो और फिर वो उड़ के दूसरे फ्लावर पे चला जाता है, तो उससे क्या होती है, उससे होती है पॉलिनेशन। वो पॉलिनेशन में हेल्प कर रहे हैं। अब उसकी बॉडी से पॉलन ग्रेन्स, अ, स्टिक हो गए थे, अब ये जो स्टिक हुए पॉलन ग्रेन्स थे, जब वो दूसरे फ्लावर पे बैठा तो वहाँ के स्टिग्मा पे जाके वो लैंड कर गए, राइट। तो उन्होंने वहाँ पर पॉलन ट्यूब बनाना शुरू कर दी, clear. So that is pollen, that this is how they, they help in pollination. तो ये जो टॉपिक है ना, I am telling you this is super duper important, ठीक है। तो अब मैं क्वेश्चंस करवाऊंगी, तो मुझे सबसे पहले आपने ये बताना है कि क्या आपको सेल्फ पॉलिनेशन और क्रॉस पॉलिनेशन क्लियर हुआ है या नहीं हुआ है। तो I am waiting for your, uh, answers. Yes Akash, you are most welcome. Uh, okay, hi hi, आप अपना नाम बताओ। Okay, hello techno gamer, all right, okay. तो आई होप सेपल्स क्या हैं? सेपल्स बेसिकली अगर आप एक फ्लावर देखो ना, तो फ्लावर के ना बेस पे ही आपको ना कुछ हरे पत्ते से देखने को मिलते हैं जो फ्लावर को बेसिकली टाइटली पकड़ते हैं। So those are called as the sepals. Pollen tube क्या होती है? ये बेसिकली एक ट्यूब होती है जो पॉलन ग्रेन बनाता है और उसी ट्यूब से जो पॉलन ग्रेन्स हैं, मेल गैमीट जो है वो फीमेल गैमीट तक पहुंचता है ओवरी में। तो पॉलन, अ, ट्यूब मैं अभी आपको बताऊंगी, राइट। तो अभी तो हमने पॉलिनेशन ही पढ़ा है, तो पॉलन ट्यूब बताऊंगी। सेपल का फंक्शन क्या है अनिल? सेपल का फंक्शन है पो-, अ, जो ये जो डेलिकेट पार्ट्स हैं ना फ्लावर के, जैसे कि ओवरी है, राइट, उनको प्रोटेक्ट करना और साथ ही साथ ये जो बाकी सारे हैं जैसे पेटल्स हैं, स्टेमन्स है या फिर, अ, पिस्टल है, इन सबको इंटैक्ट रखना, एक साथ जोड़े रखना। So that is the function of sepals. Your name is Anam. Okay Anam. Self pollination क्या है? तो सुभाषिनी, सेल्फ पॉलिनेशन है कि जब एक प्लांट में एक, अ, अगर आप इस पिक्चर को ध्यान से देखो तो सेल्फ पॉलिनेशन क्या है कि ये एक फ्लावर है, एक बाइसेक्सुअल फ्लावर है, इसमें मेल, अ, रिप्रोडक्टिव पार्ट भी है और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी है। तो यहाँ पर एंथर से रिलीज होंगे पॉलन ग्रेन्स और इसी प्लांट में जो स्टिग्मा है, जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, उसके ऊपर जाके लैंड हो जाएंगे। So that is self pollination. और एक और केस भी बनता है सेल्फ पॉलिनेशन में, दैट इज कि एक प्लांट है उसमें बहुत सारे फ्लावर्स हैं, एक फ्लावर ने रिलीज किए पॉलन ग्रेन्स, एक एंथर से रिलीज हुए पॉलन ग्रेन्स और वो जाके लैंड कर गए दु-, उसी प्लांट के दूसरे फ्लावर के स्टिग्मा पर। So that is also self pollination. Clear? तो आई होप ये क्लियर हुआ होगा। ओके, चलो आई होप सुभाषिनी ये क्लियर है। चलो let's move on to our next, uh, topic. Uh, so first of all we'll take the question, क्योंकि मैंने बोला था कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले जो हमारा क्वेश्चन है that is which of the following flowers will have higher possibility of self pollination. तो ऑप्शंस भी दिए थे, तो सीबीएसई ने 2022 में ये क्वेश्चन पूछा था। तो ऑप्शंस हैं mustard, papaya, watermelon and hibiscus. तो किस, किस फ्लावर में जो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है सेल्फ पॉलिनेशन की, आपको ये बताना है। Yes, transfer of pollen in the same flower और in the same on different flowers in the same plant. ठीक है, पॉलन ग्रेन, अम, शिवांगी अभी मैं बताऊंगी, ठीक है, अभी हम पढ़ेंगे पॉलन ग्रेन, थोड़ा अच्छे से डिटेल में बताऊंगी। Yes, the answer is going to be hibiscus. Then comes, uh, following flowers. तो हिबिस्कस के साथ साथ अगर आप प्रीवियस स्लाइड में अगर आप थोड़ा सा जाओ तो उसमें एक और भी प्लांट है जिसमें सेल्फ पॉलिनेशन के ज़्यादा चांसेस हैं। अब सेल्फ पॉलिनेशन के चांसेस ज़्यादा क्यों हैं? क्योंकि वो जो फ्लावर है ना, they are bisexual flowers, right? Since they are bisexual they have both male and female gamete. तो ऐसे फ्लावर्स में क्या होता है, ऐसे फ्लावर्स में जो, अ, पॉसिबिलिटी होती है ना, अ, सेल्फ पॉलिनेशन की, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। Clear? Then list the two reproductive parts of a bisexual flower. तो हमें एक बाइसेक्सुअल फ्लावर के दो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स के बारे में बताना है। तो यार बहुत ही सिंपल है, कौन से थे दो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स? तो मैंने बोला था ना क्वेश्चन आता है, बहुत ही सिंपल आया है देखो। So the reproductive parts are stamen and pistil. तो stamen is the male part and pistil is the female part. Clear? तो I hope this question is clear to you. तो अब इसके बाद हम देखते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो बच्चों ध्यान से सुनना। तो जो टॉपिक है that is fertilisation. तो हमने पढ़ा कि पॉलिनेशन हो गई, पॉलन का ट्रांसफर हो गया स्टिग्मा पे के ऊपर। अब क्या है, अब वो जो पॉलन ग्रेन था ना वो यहाँ पर लैंड कर गया है स्टिग्मा के ऊपर। तो अब ये क्या करेगा, अब ये जो पॉलन ग्रेन है अंडर, अ, सर्टन कंडीशंस ये बनाएगा एक पॉलन ट्यूब, जो कि आपको ये ट्यूब जैसी दिखाई दे रही है ना, ये बनाएगा एक पॉलन ट्यूब। और ये जो पॉलन ट्यूब है यहाँ से ये मेल गैमीट को यहाँ ओवरी तक लेके जाएगी और ओवरी में क्या होगा, दिस इज ओवरी राइट। तो ओवरी में क्या है, ओवरी में है फीमेल गैमीट राइट, तो मतलब ओव्यूल है। तो अब अगर हम एक पॉलन ग्रेन की बात करें ना, तो pollen grain, uh, pollen tube, pollen grain में बेसिकली दो जर्म सेल्स होते हैं, दो मेल गैमीट्स होते हैं, ठीक है। पॉलन ग्रेन तो एक है, लेकिन इसमें कितने जर्म सेल्स हैं या कितने गैमीट्स हैं, that is 2। तो ये जो दोनों के दोनों मेल, अ, जर्म सेल्स हैं ये इस पॉलन ट्यूब से ट्रैवल करते हुए पहुंच जाते हैं कहाँ पर, ओवरी में।
जब ओवरी में पहुँचते हैं तो एक जो मेल गैमीट है वो फ्यूज़ कर जाता है एग के साथ और वो बना देता है जाइगोट, और दूसरा जो मेल गैमीट होता है वो फ्यूज़ कर जाता है पोलर न्यूक्लियाई के साथ। मतलब ये एक बड़ा सा सेल होता है, इस सेल के अंदर ना, बड़े से सेल के अंदर ऐसे एक बड़ा सा सेल है, इस सेल के अंदर ना बहुत सारे सेल्स होते हैं। तो एक तो आ जाता है हमारा कौन सा सेल, एक तो आ जाता है एग सेल, ठीक है। तो एक मेल गैमीट आएगा इस ट्यूब के थ्रू, वो इस एग सेल से फ्यूज कर जाएगा और वो जाइगोट बना देगा। और दूसरा जो मेल गैमीट आता है वो इस सेल के सेंटर में ना दो पोलर न्यूक्लियाई होते हैं, दो ऐसे अनपेयर्ड से न्यूक्लियाई होते हैं, तो वो दूसरा मेल गैमीट इन दोनों के साथ फ्यूज कर जाता है और वो बनाता है एंडोस्पर्म, ठीक है। तो जल्दी से बताओ कि क्या आपको ये पूरा प्रोसेस समझ आया, क्योंकि ये जो, अ, प्रोसेस है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके क्वेश्चंस में एग्जा-, अ, मतलब एग्जाम्स में क्वेश्चंस आते हैं इस टॉपिक से। तो जल्दी से बताओ कि क्या ये समझ आया कि नहीं आया। मेरे तो एग्ज़ाम्स ख़त्म भी हो गए, तो very good Gurleen, I hope अच्छे हुए होंगे। अ, okay, so all the best mister alone. Okay, तो जल्दी से बताओ कि क्या आपको ये समझ आया या नहीं आया, क्योंकि ये टॉपिक है बहुत ज़्यादा important, that is super duper important topic. Okay, pre board में इजी पेपर आएगा, टेंशन ना लो। नहीं, प्री बोर्ड्स में टीचर यूजुअली टफ पेपर डालते हैं और टफ मार्किंग करते हैं ताकि आपकी ना एक प्रैक्टिस हो सके, ठीक है। कहीं ऐसे नहीं कि बोर्ड में टफ आ गया तो फिर अब क्या करें टाइप, बच्चे डरने नहीं चाहिए, ठीक है। तो हो सकता है कि आपकी टीचर टफ पेपर डाल दे, मैं होती तो मैं डालती और टफ मार्किंग भी करती। Okay, all right, thank you Gurleen. चलो तो अब हम जाते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे, जिसमें हम देखेंगे पोस्ट फर्टिलाइजेशन के इवेंट्स, ठीक है। तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन में क्या होता है, मतलब पॉलिनेशन हो गई, ठीक है। तो सबसे पहले पॉलन ग्रेन्स का ट्रांसफ़र हो गया, दैट इज पॉलिनेशन, और उसके बाद हो गई फर्टिलाइजेशन, मतलब जो मेल गैमीट था वो फ्यूज कर गया फीमेल गैमीट से और उसने बना दिया जाइगोट। अब उसके बाद क्या होगा, उसके बाद होंगे कुछ post fertilization events. So let me tell you students, these are very very important. अगर आप क्लास 11 में जाके भी बायो ऑप्ट करते हो ना, तो इलेवन ट्वेल्थ में भी आपको इनके बारे में, इलेवेंथ में तो नहीं है बट ट्वेल्थ में है, आपके, आपको पढ़ाया जाएगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले दो, दो सेल, एक मेल और फीमेल गैमीट्स जो थे वो आपस में फ्यूज़ किए थे, उन्होंने बनाया था जाइगोट। ये जाइगोट फर्दर सेल डिवाइड करेगा और ये बना देगा एम्ब्रायो, क्लियर। उसके बाद बीच में थे ओव्यूल्स, तो ओव्यूल्स के अराउंड एक टफ कोट डेवलप होगा और वो बना देंगे सीड्स। वहीं पर ओवरी है, जो बड़ा सा स्वोलन सा स्ट्रक्चर हमने देखा था, सो दैट वाज ओवरी, और ये ओवरी से हमें मिल जाएगा फ्रूट। क्लियर? अब जो सीड्स हैं ना, सीड्स हमें देंगे फ्यूचर एम्ब्रायो और ये डेवलप कर जाएँगे into the seedling under appropriate condition. तो अगर हम एक सीड को देखें, this is a dicot seed. कैसा सीड है? डाइकॉट, मतलब इसमें दो कॉटिलीडन्स है। अगर आप देखो तो यहाँ पर हमें दो कॉटिलीडन्स देखने को मिल रहे हैं। तो ये जो, अ, डाइकॉट सीड है, अगर आप इसको कुछ खोलो ना तो ये कुछ ऐसा दिखाई देगा। तो ये एक कॉटिलिडन है इसका और ये है इसका दूसरा कॉटिलिडन। तो कॉटिलिडन का फंक्शन है फूड को स्टोर करना। वहीं पर आपको कुछ ऐसा ये बीच में एक स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, राइट, ऐसा। तो ये जो ऊपर वाला पार्ट है ना, we call it as plumule, और प्लम्यूल से डेवलप होते हैं शूट्स, और जो नीचे वाला पोर्शन है दैट इज रेडिकल, और रेडिकल से डेवलप होती हैं roots. R for radicle and R for roots. Clear? तो क्या आपको ये क्लियर हुआ? So this is basically a germination process, right? So what is it? A germination process. I hope this is clear to everyone. Okay जिया, तो जिया आप मुझे बताओ क्या आपको समझ आया? हाय आरती, वेरी गुड जिया। तो क्या हुआ, अगली क्लास में तो पढ़ना ही है। ओके, तो चलो, हेलो आदर्श। तो आई होप ये पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स तक आपको सब कुछ क्लियर हुआ होगा। तो अब हम जाएँगे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे, जहाँ पर मैं आपको बताऊँगी कि मैं क्यों बार-बार बोल रही थी कि ध्यान से सुन लो, ध्यान से सुन लो। तो उसका रीज़न ये है कि ये जो पॉलिनेशन है ना, पॉलिनेशन से बोर्ड में दो बार क्वेश्चन आए हैं, और अगर आप क्वेश्चंस को देखो ना तो half of, half part of that question is exactly same. तो सबसे पहले 2020 में जो क्वेश्चन आया था वो बताती हूँ। So the question was define the term pollination. ठीक है, पॉलिनेशन होता क्या है? So that is the transfer of pollen grains from anther to the stigma of the flower, right? So that is, uh, pollination. Clear? Then next is differentiate between self pollination and cross pollination. तो ये भी मैंने आपको डायग्राम की हेल्प से बताया था कि अगर एंथर से पॉलन ग्रेन निकल के उसी फ्लावर के स्टिग्मा पे लैंड कर जाता है, या फिर एक फ्लावर से निकला, अ, पॉलन ग्रेन और वो पॉलन ग्रेन जाके उसी प्लांट के किसी और फ्लावर के स्टिग्मा पे जाके लैंड कर जाता है। So that is self pollination. और क्रॉस पॉलिनेशन मतलब कि एक प्लांट के एक फ्लावर से निकले पॉलन ग्रेन्स, एंथर से निकले बेसिकली पॉलन ग्रेन्स, और वो पॉलन ग्रेन्स जाके लैंड हुए दूसरे फ्लावर के किसी और दूसरे प्लांट के फ्लावर पे, right. So that is the cross pollination. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, राइट, तभी तो डायग्राम की फॉर्म में इतने अच्छे से मैंने आपको समझाया है, तो आप अब भूलोगे नहीं। Then next comes is what is the significance of pollination. Pollination का सिग्निफिकेंस क्या है? पॉलिनेशन का बहुत इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस है। देखो, पॉलिनेशन होगी तभी फर्टिलाइजेशन होगी, तभी जाइगोट बनेगा, जाइगोट बनेगा तो वो जो पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स हमने पढ़े ना, तभी वो सारे के सारे होंगे। क्लियर। उसके बाद पॉलिनेशन से हमें सीड्स मिलते हैं, हमें फ्रूट्स मिलते हैं, एंडोस्पर्म्स मिलते हैं, और तभी तो ये जो प्लांट की स्पीशीज़ है ना, ये कंटिन्यू हो रही है जब हमें सीड्स मिल रहे हैं, करेक्ट। उसके बाद क्रॉस पॉलिनेशन जब होती है प्लांट्स में तो उसकी वजह से आती हैं बहुत सारी वेरिएशंस। क्लियर। तो मतलब कि एक प्लांट था, ठीक है, वो जेनेटिकली डिफरेंट होगा दूसरे प्लांट से, that is, that is for sure. तो जब एक प्लांट से पॉलन ग्रेन्स निकल के दूसरे प्लांट पे जाके क्या करते हैं, पॉलिनेशन करते हैं, तो उसकी वजह से जब फर्टिलाइजेशन होती है तो हमें वेरिएशंस देखने को मिलते हैं, कुछ नए ही तरह के प्लांट्स देखने को हमें मिलते हैं, राइट। तो और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है फर्टिलाइजेशन से पहले। अगर पॉलिनेशन नहीं होगी तो सीधी सी बात है फर्टिलाइजेशन भी नहीं होगी, ठीक है। तो सीड्स भी नहीं मिलेंगे, फ्रूट्स भी नहीं मिलेंगे। तो I hope ये जो फर्स्ट क्वेश्चन है ये क्लियर हुआ होगा। तो अब देखते हैं कि 2018 में क्या पूछा गया था। तो 2018 में अगेन सेम ही क्वेश्चन था, define pollination, explain the different types of pollination. तो इन दोनों का आंसर मैं आपको बता चुकी हूँ। List any two agents of pollination, तो कोई भी दो बताने हैं। तो एक तो बहुत ही सिंपल सा है, that is insects. आप इसमें बर्ड्स का मेंशन भी कर सकते हो, आप इसमें एनिमल्स का मेंशन भी कर सकते हो, या फिर एबायोटिक। ये सारे के सारे क्या हैं, बायोटिक। बायोटिक मतलब they are the living agents of pollination. और इसी में आप वाटर और विंड को भी मेंशन कर सकते हो। और ये क्या है, these are the abiotic agents of pollination, right. Now the next part of this question is how does pollination leads to fertilization. तो पॉलिनेशन से फर्टिलाइजेशन होती कैसे है? तो ये जो मैंने आपको फर्टिलाइजेशन के बाद का पूरा प्रोसेस समझाया था कि एक पॉलन ग्रेन आएगा, वो स्टिग्मा पे लैंड करेगा, स्टिग्मा पे लैंड करने के बाद वो बनाएगा पॉलन ट्यूब। उस पॉलन ट्यूब में जो पॉलन, जो पॉलन ग्रेन में होते हैं दो मेल न्यूक्लियाई, तो वो न्यूक्लियाई, वो दोनों मेल जर्म सेल्स बेसिकली। तो ये जो मेल जर्म सेल्स होते हैं ये पॉलन ट्यूब से होते हुए पहुँच जाएँगे ओवरी में। ओवरी में एक मेल गैमीट फ्यूज कर जाएगा एग के साथ और वो बना देगा जाइगोट, और दूसरा मेल गैमीट जो है वो सेल के ओवरी का जो एक सेल है, सेंट्रल सेल होता है जिसके अंदर दो पोलर न्यूक्लियाई भी होते हैं, वो सेल के सेंटर में होते हैं, राइट। तो वो एक जो है वो यहाँ पर आके फ्यूज कर जाएगा और यहाँ पर वो बना देगा, क्या बनाता है वो, वो बनाता है ट्रिप्लॉयड uh, tripla, uh, triploid sorry endosperm. Clear? तो ये बना देता है ट्रिप्लॉयड एंडोस्पर्म। तो एक क्या बना, एक बना डिप्लॉयड जाइगोट, क्लियर, और एक बना ट्रिप्लॉयड एंडोस्पर्म। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और इसके, इसके आगे बहुत कुछ बहुत इंटरेस्टिंग जानना अभी आपको बाकी है जो हम नेक्स्ट क्लासेस में पढ़ेंगे। क्लियर? तो आई होप ये दोनों क्वेश्चंस आपको क्लियर हुए होंगे। बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस हैं, लेकिन अगर आप अपनी बुक को ध्यान से पढ़ो और आप ध्यान से सुनो क्लास में कि क्या बोल रही है मैम, ठीक है, तो कोई भी पॉइंट को मिस नहीं करना है। तो अब जल्दी से मुझे बताओ क्या समझ आया कि कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको पढ़ा रही थी, जल्दी से बताओ किस किस को समझ आया क्या नहीं आया। Wind and water are the agents of pollination, that is right Subhashini. हम्म, क्या हो गया मिस्टर अलोन, क्यों आपको ज़िंदगी दुखी कर रही है? जल्दी से बताओ कि क्या, अ, क्या दुखी हो रहा है। देखो पढ़ाई से रिलेटेड बताना, ठीक है। Your name is Prince, okay. So Vanshika you talk to me right, okay okay, so done. चलो अब आते हैं हम ह्यूमन रिप्रोडक्शन पे। तो ह्यूमन रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले आपने एक टर्म पढ़ रखी होगी जो कि क्लास एट में भी हमने पढ़ी थी, दैट इज प्यूबर्टी। एक ऐसी, अ, स्टेज लाइफ की जो कि गर्ल्स और बॉयज़ में आती है from around nine to thirteen years of age, जब सेक्सुअल मैच्योरेशन, जो सेक्सुअल ऑर्गन्स हैं वो मैच्योर होने लगते हैं बॉयज़ और गर्ल्स में, राइट। तो ये जो एज है ना ये वेरिएबल है, गर्ल्स में थोड़ा पहले आती है, बॉयज़ में थोड़ा बाद में ये मैच्योरिटी आती है। और हर किसी का मतलब it, it varies from person to person कि किसमें प्यूबर्टी कब आएगी, क्लियर। तो ये जो प्यूबर्टी है ना इसमें अगर हम देखें तो बहुत सारे चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं। एक लड़का या एक लड़की खुद में बहुत सारे चेंजेस ऑब्जर्व करते हैं कि हमारी बॉडी में कुछ चेंज हो रहा है, क्या चेंज हो रहा है, अ, बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस, मूड स्विंग्स, ये सारी चीज़ें, अ, फेस करते हैं बच्चे इस एज में आके। तो क्या क्या अगर हम कॉमन बात करें बॉयज़ और गर्ल्स की, तो कॉमन बात करें तो क्या क्या चेंजेस हमें देखने को मिलते हैं। तो, अ, थिक हेयर ग्रोथ देखने को मिलती है in the new parts of the body, जैसे आर्म पिट्स में या जेनाइटल एरियाज में, अ, थिक हेयर ग्रोथ देखने को मिलती है। वहीं पर genital areas between the thighs it becomes darker. Then thinner hair appears on legs, arms and face, तो हमारी बॉडी पे भी हेयर ग्रोथ देखने को मिलती है। Then the skin becomes oily and usually ये वही एज है जहाँ पर बच्चों के फेस पे पिंपल्स आने लग जाते हैं। So then the consciousness towards their own body and towards others body it increases. So the, the girl or the boy they become conscious about their own body या किसी और की बॉडी को लेके, right? So that these are the common changes that occur in boys and girls.
क्लियर? अब वहीं पर अगर हम बात करें सिर्फ गर्ल्स की या सिर्फ बॉयज़ की, तो अलग-अलग अगर हम देखें तो हमें क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले, अ, गर्ल्स में क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं, तो गर्ल्स में जो चेंजेस होते हैं usually the breast size increases, ठीक है। तो जो एरिया होता है around the nipples, that is on the tips of the breast, वो डार्क होता, होने लग जाता है। Then, uh, girls they begin to menstruate, तो every month they had, they undergo this menstrual cycle. Clear? Then, uh, the changes in boys, तो बॉयज़ में क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं, तो बॉयज़ में फेस पे थिक हेयर ग्रोथ देखने को मिलती है। देन उनकी जो वॉइस है ना वो क्रैक होने लग जाती है। क्लियर? पहले सॉफ्ट होती है, then it starts to crack. Then the penis becomes enlarged और इरेक्ट ओकेजनली ये देखने को मिलता है। Clear? So these are the changes in the boys and girls that are often seen at puberty. Clear? तो यहाँ तक सबको क्लियर है कि नहीं है? ओके, तो ये मिस्टर अलोन ने कुछ तो नाम बताया था, Prince. Okay, so then comes, uh, the next part of our chapter, that is the male reproductive system. तो let me tell you students, this is important क्योंकि क्वेश्चंस पूछे गए हैं। क्लियर? तो अगर हम बात करें मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की, तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का जो मेन पार्ट होता है that is the testes, which is the formation of germ cells. और कौन सा, uh, what is that germ cell in case of male, so we call them as sperms. Clear? तो ये कहाँ पर बनता है? So, uh, there is a, uh, pouch outside the abdominal cavity जिसे स्क्रोटम बोलते हैं। तो यहाँ पर होती हैं टेस्टीज और यहीं पर क्या बनते हैं, स्पर्म्स बनते हैं। And also these testes are responsible for giving, uh, for secreting a hormone which is called as testosterone. और ये जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जब रिलीज होने लगता है तो बॉयज़ में वो चेंजेस आने लगते हैं, जो उनकी फिजिकल अपीयरेंस में चेंज होते हैं। ठीक है, जो भी चेंजेस अभी हमने प्यूबर्टी पे पढ़े, तो ये सारे चेंजेस तभी आने लगते हैं जब टेस्टीज मेच्योर होती हैं और वो स्पर्म्स की प्रोडक्शन शुरू करती हैं और साथ ही साथ वो प्रोड्यूस करती हैं एक male hormone, that is the testosterone. Clear? Then next is, uh, अब यहाँ पर हैं testes, right? So this is the place where the sperms are produced. So they move through the vas deferens. ये एक ट्यूब लाइक एक डक्ट है जो कि टेस्टीज से कनेक्टेड है, तो यहाँ से स्पर्म रिलीज होंगे, वास डिफरेंसर में आएंगे और फिर उसके बाद ये आगे होते हुए चले जाएंगे यूरेथ्रा में, राइट? तो urethra is a common, common duct for urine as well as for the sperms. ठीक है, so this is what, this is the bladder, right? Bladder is also urinary bladder, it is also connected to urethra, and also, uh, this, uh, vas deferens is also connected to what? It is also connected to urethra. Clear? So this enla-, this part, uh, is called as penis. Clear? तो अब जब हम ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ रहे हैं तो इसमें ना हमने ये यूरेटर हमें पता है क्या होता है कि किडनी से दो ट्यूब्स होती हैं। जब किडनी यूरिन प्रोड्यूस करती है तो ये जो ट्यूब्स होती हैं ये यूरिनरी ब्लैडर में वो सारा यूरिन भेजती हैं, ठीक है। तो ये पार्ट हमें क्लियर हो गया, वास डिफरेंसर हमें क्लियर हो गया, ठीक है, जो टेस्टिस से कनेक्टेड है और स्पर्म्स को आ, के मूव, मतलब एक तरह से एक ट्रैक है जहाँ से स्पर्म्स मूव करते हैं। स्क्रॉटम हमें क्लियर हो गया, एक ऐसा पाउच जो एब्डोमिनल कैविटी के बाहर है और उनमें टेस्टीज हैं, राइट। तो अब हम आते हैं सेमिनल वेसिकल और प्रोस्टेट ग्लैंड पर। तो ये कुछ ग्लैंड्स हैं मेल्स की बॉडी में, ठीक है, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। तो जब यहाँ पर आके स्पर्म्स पहुँचते हैं तो ये जो दोनों ग्लैंड्स हैं ना, ये कुछ सिक्रीशंस करते हैं और ये सिक्रीशंस भी इन्हीं मेल गैमीट्स के साथ ऐड हो जाती है and these sperms plus the secretions from glands, right, from these glands, that is the seminal vesicles and the prostate gland, so they that together is called as semen. And why are these secretions so important? See, the sperms have to travel a long way, तो उनको अगर मूव करना है और उनको नरिश रहना है, उनको फास्टर मूव करना है, उनको एनर्जी चाहिए, तो वो सारी चीज़ें कौन प्रोवाइड करता है? यही secretions, right. So they help in the transport of these sperms easily and they also provide the sperms certain nutrition so that they can live and they can perform their functions, ठीक है। तो आई होप इतना समझ आ गया है सबको। तो जल्दी से बताओ कि क्या समझ आया या नहीं आया। आ, कोई और क्लास भी है सीबीएसई की और गुरलीन और कोई क्लास नहीं है, ठीक है। तो ग्लैंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ग्लैंड्स पता होने चाहिए कौन कौन से हैं, prostate gland and the seminal vesicles, clear. तो अब ये जो क्वेश्चन है ना, इस आ, ये जो टॉपिक है इस पे हम क्वेश्चंस देखेंगे। उससे पहले हम एक छोटा सा टॉपिक पढ़ेंगे, that is the male gamete which is the sperm, right. तो स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है, ऊपर होता है हेड, फिर बीच में ये जो एक छोटा सा बेंड आता है we call it as neck, और उसके बीच में ये जो पार्ट होता है this is called as the middle piece, और ये जो लॉन्ग पार्ट ऐसे दिखाई दे रहा है this is called as the tail. तो ये चार पार्ट्स होते हैं जो मिलके स्पर्म बनाते हैं। सबसे पहले है हेड। तो अगर हम हेड की बात करें, हेड में होता है एक्रोसोम। इसमें वो मटेरियल होता है जो कि रिलीज होता है जब एक स्पर्म एग के पास पहुंचता है, और इससे कुछ केमिकल्स रिलीज होते हैं जिस जो हेल्प करते हैं स्पर्म को एग को फर्टिलाइज करने में, ठीक है। फिर आता है न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियस वही इंपॉर्टेंट पार्ट है जहां पर होता है बहुत सारा क्रोमेटिन मटेरियल जो कि ट्रांसफर हो जाता है एग के अंदर during fertilization. Then comes the middle piece. तो मिडल पीस में होते हैं बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रिया और ये माइटोकॉन्ड्रिया जो होते हैं ये एनर्जी देते हैं इस स्पर्म को ताकि वो मूव कर सके, स्विम कर सके। और स्विमिंग में एक्चुअली कौन हेल्प कर रहा है? स्विमिंग में हेल्प कर रही है tail. Clear? So this is the male, uh, gamete that is called as sperm. ठीक है, तो अब हम देखेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सॉरी क्वेश्चन, और क्वेश्चन आया था CBSE 2022 में, और क्वेश्चन था कि mention one function of each of the following organs in human male reproductive system. तो आपको इन सब के फंक्शंस बताने हैं। सबसे पहले है टेस्टीज। तो टेस्टीज का क्या काम है? स्पर्म्स की प्रोडक्शन करना, मेल गैमीट को प्रोड्यूस करना और हार्मोन टेस्टोस्टेरोन को प्रोड्यूस करना। क्लियर? उसके बाद आता है स्क्रोटम। तो स्क्रोटम बेसिकली एब्डोमिनल कैविटी के बाहर एक पाउच है जिसमें टेस्टीज हैं और इसका काम है कि, अ, जो बॉडी का टेम्परेचर होता है, अच्छा I forgot to tell you this, the body temperature is around 37 degree Celsius which is quite higher, थोड़ा सा ज़्यादा होता है। तो अगर उस टेम्परेचर पे जो टेस्टीज हैं वो स्पर्म्स को प्रोड्यूस नहीं कर पाती हैं, ठीक है, तो टेम्परेचर को थोड़ा सा कम करने के लिए ये जो स्क्रोटम है it is extended below the abdominal cavity और वहाँ पर टेम्परेचर जो होता है वो two to two and half degrees कम होता है। तो this, this helps the testes to, uh, make what the male gamete. Clear? उसके बाद आते हैं वास डिफरेंसर। तो ये हमने पढ़ा कि एक डक्ट है जो कि जब टेस्टीज से मेल गैमीट निकल रहा है तो उनको ट्रांसपोर्ट करने का बेसिकली एक ट्रैक है, ठीक है। फिर आता है प्रोस्टेट ग्लैंड। तो प्रोस्टेट ग्लैंड क्या होता है? एक ऐसा ग्लैंड है जो अपनी सिक्रीशंस देता है इनटू द मेल गैमीट ताकि वो उस ग्लैंड, ताकि मेल गैमीट अच्छे से मूव कर पाए, इजीली मूव कर पाए और साथ ही साथ जो मेल गैमीट है उसको न्यूट्रिशन भी मिले। Clear? Then comes the name the type of the germ cell which is motile and it stores food. तो मैंने ये फर्स्ट स्लाइड में आपको पढ़ाया था, मतलब जो भी सेकंड थर्ड स्लाइड थी, तो मैंने उसमें बोला था कि ध्यान से सुन लो। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एक छोटा सा क्वेश्चन आया था। So the question is name the type of the germ cell which is motile. तो आप बताओ, अगर हम मेल, सॉरी हम ह्यूमन रिप्रोडक्शन की बात करें तो कौन सा जो, uh, गैमीट है वो मोटाइल है, कौन सा मूव कर रहा है, कौन सा कर रहा है, जल्दी से बताओ, आंसर बताओ मुझे। So I am waiting for your answers.
ओके, ऑल राइट, टेंथ के लिए okay, very good, very good Vanshika. तो, चैटिंग भी बंद करो और मुझे जल्दी से आंसर बताओ। Which, which germ cell in humans is motile? So the answer is going to be the sperm. And हमने पढ़ा था कि एक होता है जो मोटाइल होता है, एक होता है नॉन मोटाइल, और वो जो नॉन मोटाइल होता है ना उसका काम क्या होता है, फूड को स्टोर करना। तो out of the two, ovum is going to be what? It is going to be the motile, uh, sorry non motile one, which is going to store some food. Clear? <coughs> Sorry <coughs> sorry okay, so I hope इतना आप सबको क्लियर हुआ है। तो अब हम आ गए हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, that is the female reproductive system. तो जल्दी से बताओ कि क्या इतना समझ आ चुका है सबको या किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट है? ओके, तो सबसे पहले, इससे पहले कि आप क्वेश्चन पूछो, I will not like sit quietly, तो मैं नेक्स्ट टॉपिक आपको बता देती हूँ, but if you have any question please do ask me, ठीक है। So now it is the female reproductive system. तो अगर हम फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो ये वही सिस्टम है जहाँ पर फीमेल गैमीट बनता है, बेसिकली एग्स बनते हैं, या फिर आप लिख सकते हो कि ओवम बनता है। Ovum is the female gamete. तो कहाँ पर बनता है? ओवरीज में बनता है। तो ये जो स्ट्रक्चर है, सो, अगर आप ह्यूमंस की बात करो, so we have a pair of ovaries, मतलब दो ओवरीज हैं, ठीक है, एक ये है एक ये है, राइट right? ये जो ओवरीज है ये ओवम भी प्रोड्यूस करती हैं और कुछ इंपॉर्टेंट हार्मोन्स भी, जैसे कि एस्ट्रोजन है, प्रोजेस्टेरॉन है, ये हार्मोन्स भी ओवरीज प्रोड्यूस करती हैं। नाउ जब एक लड़की पैदा होती है उसकी बॉडी में पैदा होने से पहले ही बहुत सारे इमेच्योर एग्स जो हैं वो बन चुके होते हैं और बस वो ओवरी में एक सेल साइकिल की एक स्टेज पे आके ना फर्दर नहीं डेवलप हो पाते हैं, बट इमेच्योर वो वहीं पर बन के रहते हैं, राइट। अब क्या होता है कि जब प्यूबर्टी आती है, राइट, जब सेक्सुअल मैच्योरेशन आने लगती है गर्ल में, तो उस टाइम पर ये जो एग्स हैं ये मैच्योर होना शुरू हो जाते हैं और हर साल एक एग, हर साल नहीं सॉरी, हर महीने एक एग रिलीज़ करती है कोई भी एक ओवरी, मतलब दोनों में से कोई भी एक ओवरी एक एग रिलीज़ करती है हर महीने। Clear? So this is how this female reproductive system works. तो थोड़ा सा ध्यान से सारे पार्ट्स देख लेते हैं क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस दो बार पूछे गए हैं। तो सबसे पहले है ओवरी। तो ओवरी का काम क्या है? फीमेल गैमीट को प्रोड्यूस करना और साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट हार्मोन्स को प्रोड्यूस करना। फिर उसके बाद नेक्स्ट पार्ट आता है ओविडक्ट, जिसको फिलोपियन ट्यूब भी बोलते हैं, तो ये भी पेयर्स में होता है। ये वाला जो स्ट्रक्चर है So this is the fallopian tube. ये जो फेलोपियन ट्यूब है इसका काम क्या है, ओवरी से फीमेल गैमीट को कलेक्ट करके इसको फर्दर आगे भेजना, ठीक है। Then next comes, uh, the uterus. अब ये वाला जो हमें पार्ट दिखाई दे रहा है यहाँ पर, this part is called as uterus, clear. उसके बाद ये वाला जो पार्ट है this is called as cervix, clear. The next part over here is vagina, clear. तो ये है पूरा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, क्लियर। तो अब हमें ध्यान से हर एक पार्ट का पता होना चाहिए, क्योंकि मैं थोड़ी देर में आपसे पूछूँगी एक क्वेश्चन। तो क्वेश्चन पूछा गया था 2019 में, and the question was identify the given diagram and name the parts 1 2 5, ठीक है। तो कौन सा डायग्राम है, हमने अभी पढ़ा कौन सा है, दिस इज द फीमेल और you can write human female reproductive system, right. कौन सा है, ह्यूमन फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो अगर आप इस डायग्राम को ध्यान से देखो तो ये वाला कौन सा पार्ट है, अभी तो हमने पढ़ा कौन सा पार्ट था, दिस इज द ओविडक्ट और you can call it as the fallopian tube, ठीक है। एफ टी लिख रही हूं मैं इसको। नाउ द नेक्स्ट पार्ट, ये जो पार्ट है इसको हम क्या बोलते हैं, we call it as ovary, ठीक है। Then comes the next part which is this, and this is called uterus, clear. उसके बाद ये जो नेक्स्ट पार्ट आता है this is called as cervix, clear. और फाइनली ये वाला जो पार्ट है this is called as vagina, clear. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछा गया था और ऐसे क्वेश्चंस आप तभी सॉल्व कर पाओगे जब आप हर एक डायग्राम को ध्यान से देखोगे। तो जल्दी से बताओ, था ना सिंपल क्वेश्चन, और अगर आप थोड़ा सा भी ओवरलुक करते डायग्राम को तो शायद आप नहीं सॉल्व कर पाते। गैमीटोजेनेसिस होता है गैमीट्स का फॉर्मेशन, ठीक है। जब गैमीट्स बनते हैं, मेल गैमीट या फीमेल गैमीट बनता है, so that process is called as gametogenesis, clear. So very good, very good, very good student Shivangi, Gurleen, then Adarsh. Okay, तो चलो अब हम एक और क्वेश्चन देखेंगे जिसके साथ साथ मैं आपको कुछ चीज़ें और एक्सप्लेन करूंगी। So the question is was asked in CBSE 2018 and 2017 also. तो पहला क्वेश्चन 18 में पूछा गया था। So write the functions of the following parts of the female reproductive system. तो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ओवरी का क्या काम है? ओवरी का काम है Female gamete that is ovum को बनाना और साथ ही साथ कुछ हार्मोन्स को प्रोड्यूस करना। Oviduct that is the fallopian tube. तो बेसिकली फेलोपियन ट्यूब वो जगह है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में जहाँ पर जब एग रिलीज होता है और दूसरी तरफ से अगर उस एग को एक मेल गैमीट आके फर्टिलाइज कर, मतलब मिल जाता है, तो ये वही जगह है फेलोपियन ट्यूब जहाँ पर एक्चुअली फर्टिलाइजेशन होती है। तो अगर कोई आपसे क्वेश्चन पूछे where, where in the female reproductive system, uh, fertilization takes place, तो it takes place in oviduct और you can say the fallopian tube. Clear? उसके बाद आता है यूट्रस। यूट्रस नेक्स्ट पार्ट है और ये वही पार्ट है जहाँ पर एक फर्टिलाइज्ड एग आकर एम्बेड हो जाता है, मतलब अटैच हो जाता है यूट्रस की वॉल से, और फर्दर जो बेबी की डेवलपमेंट होती है वो यूट्रस में ही होती है। ठीक है, उसके बाद सेम क्वेश्चन फिर पूछा गया था, so write the functions of each of the following parts of human female reproductive system. तो पूरे फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में ओवरी अभी हमने डिस्कस किया क्या क्या फंक्शन होता है, यूट्रस का, फेलोपियन ट्यूब का। तो फेलोपियन ट्यूब को ओविडक्ट भी लिखा जा सकता है, so don't, uh, don't forget that, right. तो इनके क्या फंक्शंस होते हैं वो हमें अच्छे से समझ आ चुके हैं। ठीक है, तो किसी को कोई डाउट है फंक्शंस में? Yes, so this uterus is only called as womb, क्योंकि यूट्रस वही पार्ट है जहां पर एक बेबी डेवलप होता है, तो इसी पार्ट को बोला जाता है womb, right. Okay, all right. So dark गे-, uh, cobra gaming, just see what you are writing, okay, all right. Uh, yes, so oviduct ovum को रिसीव करता है और फिर अगर वहाँ पर मेल गैमीट मिल जाता है तो वहाँ पर फर्टिलाइजेशन हो जाती है और फिर वो मूव करता है टुवर्ड्स द यूट्रस और यूट्रस की वॉल में आके वो एम्बेड हो जाता है। The process in which cell undergo meiosis to form gametes, या बेसिकली जब भी गैमीट फॉर्मेशन होता है तब मियोसिस ही होती है। ठीक है, क्योंकि क्रोमोसोम का नंबर क्या करना है, हाफ, फिर दोनों गैमीट्स जब मिलेंगे तो फिर वो क्या बनाएंगे, एक डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म। ठीक है, तो चलो अब हम देखते हैं अपना next, uh, step, that is fertilization. तो अगर आप फर्टिलाइजेशन को ध्यान से देखो तो होता क्या है, ये है ओवरी, ओवरी रिलीज करेगी क्या, ओवम या फिर एग। तो ये जो एग है ना, ये यहाँ पर आ जाएगा ओविडक्ट में या फेलोपियन ट्यूब में, और दूसरी तरफ से ये जो वेजाइना है ना, जब सेक्सुअल इंटरकोर्स होगा तो जो स्पर्म्स हैं, जो मेल गैमीट है, वो यहाँ से एंटर करते हुए सर्विक्स के थ्रू यूट्रस से होते हुए वो पहुँचेंगे फेलोपियन ट्यूब में। और जब इनको यहाँ पर एक मेल फीमेल गैमीट दिखेगा तो ये इसको फर्टिलाइज कर देंगे और फर्टिलाइज होने के बाद ये जो एक फर्टिलाइज्ड एग है ये ट्रैवल करेगा यहाँ पर और यूट्रस में जाके यूट्रस की वॉल से ये एम्बेड हो जाएगा और जो सेल डिवीजन है वो यहीं से स्टार्ट हो जाती है और फाइनली यहाँ पर आके वो यूट्रस की वॉल के साथ इम्प्लांट हो जाता है, मतलब एम्बेड हो जाता है या अटैच हो जाता है। And this process of attachment is called as implantation. So what is it called as? This is called as implantation. इसको बोलते हैं, इस प्रोसेस को बोलते हैं फर्टिलाइजेशन, राइट। और जब ओवम रिलीज होता है ओवरी से, so that process is called as ovulation. Clear? तो पहले ओव्यूलेशन होती है, फर्टिलाइजेशन होती है और फिर होती है इम्प्लांटेशन। तो I hope ये जो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस है सिंपल वर्ड्स में आपको समझ आया होगा। अब आप देख रहे हो कि यूट्रस की वॉल ना ये बड़ी थिक सी लग रही है। तो होता क्या है कि every month uterus prepares itself कि शायद एग फर्टिलाइज हो जाएगा और एक बेबी को उसको आ, मतलब एक बेबी को उसको आ, संभालना पड़ेगा और उसको ग्रो करने के लिए उसको प्रॉपर कंडीशंस देनी पड़ेंगी, ठीक है। तो उस बेबी को नरिश करने के लिए ये जो यूट्रस की वॉल है ना, ये हर महीने अपने अराउंड एक थिक लाइनिंग बना लेती है, बहुत ही मोटी लाइनिंग, ठीक है। And this lining is it thickens and it is richly supplied with blood. इसमें बहुत सारा ब्लड होता है which nourishes the growing embryo. तो ये जो ग्रोइंग एम्ब्रायो है ये नरिश ही इन इस ब्लड से होता है, ठीक है। तो ये जो वॉल है ये कुशन की तरह एक्ट करती है इस छोटे से एम्ब्रायो के लिए, जाइगॉट के लिए, और फिर इस बेबी को ये क्या करती है, नरिश करती है, ठीक है। तो I hope ये फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस आपको क्लियर हुआ होगा। तो अब हमारे पास है बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है प्लेसेंटा। तो जल्दी से बताओ कि क्या फर्टिलाइजेशन, ह्यूमंस में फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस आपको क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। अब उसके साथ एक छोटी सी चीज़ मैं भूल गई कि अगर ये जो पूरी यूट्रस की वॉल है ना ये थिक हो जाती है, लेकिन अगर एग फर्टिलाइज नहीं हुआ तो क्या होगा? If egg is not fertilize तो ये पूरी यूट्रस की वॉल जो है वो in the form of blood it comes out through the vagina and that process is called as menstrual cycle. हम पढ़ेंगे उसको भी, ठीक है। Okay, all right ma'am, class 10 live, yes Ramavatar, yes okay. तो चलो All right, so next is placenta. तो प्लेसेंटा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कनेक्टिंग लिंक है between a mother and the growing fetus, ठीक है। So embryo gets its nutrition from the mother's blood with the help of a special tissue, और ये जो स्पेशल टिश्यू है इसी को हम बोलते हैं प्लेसेंटा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कनेक्टिंग लिंक है। क्लियर। प्लेसेंटा जो होता है वो डिस्क के जैसा एक ऑर्गन होता है जो कि यूट्रस की वॉल में होता है, ठीक है। जो यूट्रस की वॉल है उसमें एक डिस्क जैसा ऑर्गन होता है जिसे हम प्लेसेंटा बोलते हैं। इस प्लेसेंटा में होते हैं बहुत सारे विलाय। विलाय मदर की साइड पे भी होते हैं और फीटस की साइड पे भी, एम्ब्रायो की साइड पे भी बहुत सारे विलाय होते हैं जिनमें होती हैं blood capillaries which surround this villi. तो मतलब इन विलाय के आसपास, विलाय क्या होता है, ऐसे स्ट्रक्चर्स, ठीक है, जो कि सरफेस एरिया इंक्रीज करते हैं फॉर एब्जॉर्प्शन या फिर for exchange of any product. Clear. तो यहाँ पर बहुत सारे ब्लड वेसल्स होते हैं जिसके थ्रू जो बहुत सारा एक्सचेंज होता है, क्या एक्सचेंज होता है वो हम फंक्शंस में पढ़ेंगे। तो इनका, इसका फंक्शन होता है, प्लेसेंटा का फंक्शन होता है लार्ज सरफेस एरिया प्रोवाइड करना, ताकि जब मदर खाना खाती है तो वो खाना इस विलाय से होता हुआ डिफ्यूज़ होके बेबी के अंदर चला जाए और बेबी अच्छे से ग्रो कर पाए। साथ ही साथ अब बेबी तो स्टमक में है, उसको मतलब वूम में है, तो उसको ग्रो करना है, ठीक है, तो that baby needs oxygen also, तो ये भी प्लेसेंटा के थ्रू ही जाता है। अब बेबी को और जितनी भी नरिशमेंट की चीज़ें हैं, जितनी भी उसके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, वो सारी की सारी प्लेसेंटा के थ्रू जाती हैं। और फाइनली अब क्योंकि बेबी भी रेस्पिरेशन कर रहा है तो बहुत सारे वेस्ट जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड है और बहुत सारे वेस्ट जो हैं वो बेबी में भी प्रोड्यूस हो रहे हैं, तो बेबी ये सारे के सारे वेस्ट को बाहर निकाल देता है, आ, मतलब मदर की बॉडी में भेज देता है थ्रू दिस प्लेसेंटा। और साथ ही साथ इस प्लेसेंटा का एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है, that is providing immunity to the foetus, to the growing foetus, ठीक है। तो ये जो प्लेसेंटा वाला टॉपिक है ना, this is very important. Ma'am मेरा नाम बोलो, आपका नाम है बाबूलाल शास्त्री, ओके, तो आपका नाम यही है या कुछ और है, प्लीज़ मुझे बताओ। ओके, तो चलो अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड आई होप इतना आपको समझ आया है। इस क्वेश्चन के बाद और इस क्वेश्चन के साथ साथ आप ये भी आ, ये भी लिख बता दो, मतलब चैट में लिख के कि क्या आपको समझ आ रहा है, क्योंकि प्लेसेंटा जो है ना वो बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है। अगर आप मिस कर जाओगे ना तो आप पेपर में मार्क्स भी मिस कर जाओगे, ठीक है, तो भूलना नहीं है। चलो नेक्स्ट इज डिस्क्राइब इन, देखो एक ही क्वेश्चन आया था 17 में भी और 18 में भी, तो क्वेश्चन क्या था, describe in brief the structure and functions of placenta और write the structure and functions of placenta in human female. तो बेसिकली दोनों का आंसर एक ही है।
स्ट्रक्चर हमने पढ़ा, एक डिस्क लाइक ऑर्गन है जो कि यूट्रस की वॉल में होता है। दूसरा, इसमें बड़े सारे विलाय होते हैं एम्ब्रायो के साइड पर भी और मदर के साइड पर भी, जो कि, अ, ब्लड कैपिलरीज से सराउंड, अ, सराउंडेड होते हैं और ये ब्लड कैपिलरीज जो है ये एक्सचेंज में हेल्प करती हैं। तो ये तो हो गया स्ट्रक्चर। और स्ट्रक्चर के बाद आपको बताने हैं फंक्शंस। तो फंक्शंस क्या है? It provides large surface area जहाँ पर गैसेस का एक्सचेंज हो सके, ऑक्सीजन जा सके बेबी में, ग्लूकोज जा सके। फिर जो वेस्ट प्रोडक्ट्स बे-, बेबी के अंदर बन रहे हैं वो सारे मदर की ब्लड में आके मदर की बॉडी से वो बाहर जा सके, ठीक है। और दूसरा कि बेबी को नरिशमेंट प्रोवाइड कर सके एम्ब्रायो, ठीक है। और साथ ही साथ बेबी की इम्यूनिटी को डेवलप करने में भी प्लेसेंटा बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। क्लियर? तो ये तो थे फंक्शंस ऑफ प्लेसेंटा। तो अब मुझे जल्दी से ये बताना है कि समझ आया कि नहीं आया, समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ओके, ऑल राइट, तो I am waiting for your replies. अगर आपकी चैटिंग बंद हो जाए तो मुझे भी कोई आंसर दे देना, ठीक है, क्योंकि मैं देख रही हूँ कि बच्चे कौन कहाँ से है, कौन क्या करता है, बस यही पूछ रहा है। Yes, it is very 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 important question, ठीक है। ओके चलो, what happens when egg is not fertilised. तो जब एग फर्टिलाइज नहीं होता है तो क्या होता है? तो जब अगर हम एक एग की लाइफ देखें ना, अगर हम एक ह्यूमन एग की लाइफ देखें तो that egg lives around for, uh, for 24 hours only, ठीक है, इससे ज़्यादा लाइफ नहीं होती है। तो यहाँ पर क्या होता है कि यूट्रस की लाइनिंग जो है ना वो थिक हो जाती है, स्पॉन्जी हो जाती है to receive the fertilised egg every month. हर महीने ये जो फर्टिलाइज्ड एग है इसको रिसीव करने के लिए यूट्रस की लाइनिंग बहुत ही थिक हो जाती है। अब अगर एग फर्टिलाइज नहीं होता है तो धीरे धीरे ये लाइनिंग ब्रेक होने लगती है and it comes out of vagina as blood and mucus, ठीक है। So this, uh, cycle takes place रफली एवरी मंथ, हर महीने होती है। That is called as a menstruation और द मेंस्ट्रुअल साइकिल, ठीक है, not menstrual cycle but this coming out, uh, coming, um, this blood and mucus coming out of the vagina is called as menstruation. और इसका जो ड्यूरेशन होता है it last from 2 to 8 days which is variable in females, ठीक है, किसी में ज़्यादा होता है किसी में कम होता है। So this is what happens if egg is not fertilized. Clear? अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, that is the reproductive health. Okay, समझ आ रहा है ना Payal? Thank you so much. Okay, all right. अगर हम रिप्रोडक्टिव हेल्थ की बात करें तो अगर हम टोटल वेलबींग की बात करते हैं in aspects of reproduction, social, uh, emotional, physical, behavioural, her aspect में जो टोटल वेलबींग की हम बात करते हैं, so that is the reproductive health. Reproductive health के बारे में पढ़ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ताकि मतलब अगर आप बात करो रिप्रोडक्शन की, तो रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ते हो तो आपको पता चलता है कि आपके ऑर्गन, आपका रिप्रोडक्टिव सिस्टम क्या है, ठीक है, कैसे फंक्शन करता है, और साथ ही साथ कि अगर आपकी बॉडी में कोई चेंजेस आ रहे हैं तो वो क्यों आ रहे हैं, राइट। और उसके बाद जब आप रिप्रोडक्टिव हेल्थ के बारे में पता चलते हो तो आपको पता चलता है कि आपको कैसे एक्ट करना है, ठीक है, कैसे सोसाइटी में रहना है, क्या चीज़ें होती हैं, कैसी बीमारियां होती हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको पता चलती हैं। तो वहीं पर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है यहाँ पर, that is sexually transmitted diseases. बहुत सारे ऐसे इन्फेक्शंस होते हैं जो सेक्सुअली ट्रांसमिट होते हैं, कुछ बैक्टीरियल होते हैं, कुछ वायरल होते हैं। तो जो बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं वो होते हैं गोनोरिया एंड सिफिलिस, और वहीं पर जो वायरल, यहाँ पर आर मिस हो गया, तो जो वायरल इन्फेक्शंस होते हैं वो होते हैं warts and H I V AIDS. जैसे कि इसके बारे में आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा कि एक ऐसी बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं है, राइट। तो उस केस में जो रिप्रोडक्टिव, जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेज हैं, लोग इनके बारे में बात करने से भी डरते हैं, बोलते नहीं हैं। तो it is very important to talk about them, it is very important to understand them, ठीक है, कैसे होती हैं, क्या होता है, क्लियर। तो अब हम बात कर लेते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक की जिससे बहुत बार क्वेश्चंस हमें देखने को मिले हैं, and that is the contraception method. कुछ ऐसे मेथड्स होते हैं, अब हमें पता है कि अगर हम अपनी कंट्री की बात करें तो population is growing really fast, ठीक है, बहुत ज़्यादा जल्दी पॉपुलेशन जो है वो ग्रो हो रही है। तो अगर हम जब देश हमारा आज़ाद हुआ था तब से अगर हम 2000 या 2005 तक देखें तो पॉपुलेशन जो है ना वो अराउंड 350 मिलियन से 1 बिलियन तक हो गई थी, ठीक है। तो बहुत जल्दी पॉपुलेशन बढ़ी थी। तो इस पॉपुलेशन को अगर हम कंट्रोल नहीं करेंगे तो हमें पता है क्या होगा, पॉवर्टी आएगी, जो बेसिक नेसेसिटीज़ हैं वो हमें नहीं मिलेगी, खाना नहीं मिलेगा, घर नहीं मिलेगा, पहनने को कपड़े नहीं मिलेंगे, और ये जो क्राइम रेट है ना ये और ज़्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है। तो कुछ कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स जो हैं वो अप्लाई किए गए हैं, जिसमें कि कुछ आते हैं फिजिकल और मैकेनिकल बैरियर्स, जिसमें कि कॉन्डोम्स हैं, डायफ्राम्स हैं, कुछ आईयूसीडीज़ हैं, ये सारी चीज़ें यूज़ की जाती हैं ताकि even having a sexual intercourse but the female does not get pregnant, ठीक है। Then comes the surgical method. Surgical method में दो मेथड्स हैं, that is they are very important, that is vasectomy and tubectomy. तो वैसेक्टॉमी मेल्स में देखने को मिलता है, ठीक है, जहाँ पर जो वास डिफरेंसर है इसको कट किया जाता है और फिर इसको टाई कर दिया जाता है ताकि जब मेल गैमीट यहाँ से रिलीज़ हो, ठीक है, तो ये जो मेल गैमीट है ये यहाँ से पास ना कर जाए, मतलब दोनों ही तरफ से कट और टाई किया जाता है ताकि मेल गैमीट फाइनली इधर ना पहुँचे और वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में ना जाए। वहीं पर ट्यूबेक्टॉमी होता है फीमेल्स के केसेस में, जहाँ पर जो फेलोपियन ट्यूब है, मतलब यहाँ पर क्या करें, वास डिफरेंसर को कट और टाई कर रहे हैं। फीमेल के केस में फेलोपियन ट्यूब को कट और टाई कर रहे हैं ताकि ओवम जब रिलीज हो तो वो किसी भी तरह यहाँ से एक तो मेल गैमीट ना पहुँच पाए ओवम तक और ओवम भी फेलोपियन ट्यूब के आगे ट्रैवल ना कर पाए, ठीक है। तो अगर हम देखें लॉन्ग रन में जो सर्जिकल मेथड्स हैं ना वो बहुत ज़्यादा सेफ है, लेकिन इनकी इन सर्जरी की वजह से इन्फेक्शंस होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं बट कम होते हैं, बट चांसेस होते हैं, ठीक है। Then next comes is chemical method. तो केमिकल मेथड में जैसे पिल्स लेडीज़ लेती हैं या फिर आ, कुछ स्पर्मिसाइड्स होते हैं, कुछ क्रीम्स होती हैं जो कि अप्लाई की जाती हैं ताकि स्पर्म्स जो हैं उनकी मोटिलिटी कम हो जाए या वो मर जाएं या वो किसी भी तरह फीमेल गैमीट तक ना पहुँचे। दूसरे हैं कुछ और मेथड जैसे कि कॉपर टी हैं, तो ये जैसे फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक में ऐसे इंसर्ट किया जाता है जिससे कि मेल गैमीट जो है वो फीमेल गैमीट तक नहीं पहुंच पाता है। क्लियर? तो I hope ये सारे जो कॉन्ट्रासेप्टिव के मेथड्स हैं वो आपको क्लियर हुए होंगे, क्योंकि आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। ओशो नागर, ओके, तो मैं कौन सी क्लास पढ़ा रही हूँ? मैं पढ़ा रही हूँ Class 10 और द चैप्टर है how do organisms reproduce. Okay, so thank you Ram Avatar Virendra, I hope आपको समझ आ रहा है। Thank you so much, thank you. चलो अब हम आएंगे misuse of these contraceptive methods. कई बार इन मेथड्स को या फिर आ, बहुत सारे और मेथड्स हैं, जैसे एक मेथड आपने एमनियोसेंटेसिस पढ़ा होगा, एक ऐसा मेथड जहाँ पर आ, जो बेबी के अराउंड फ्लूइड होता है that is called as amniotic fluid, उस फ्लूइड से थोड़ा सा फ्लूइड निकाल के क्रोमोसोमल स्टडी की जाती थी और उस स्टडी से ये पता लगाया जाता था कि वो में फीमेल चाइल्ड है या मेल चाइल्ड है। तो उससे क्या हुआ, उससे फीमेल फिटिसाइड के केसेस बढ़ गए कि मतलब पेट में ही अगर बेटी है तो उसको मार दो, ठीक है। तो उस केस में बहुत सारे ये जो कॉन्ट्रासेप्शन के मेथड्स हैं ना, इनका मिसयूज़ भी होता है, जैसे कि illegal sex selective abortions, that is the female feticide, वहीं पर imbalances in the male and female sex ratio, तो ये बेसिकली इनके डिसएडवांटेजेस भी हैं, ठीक है। uh, जो ये मेथड्स हैं उनके डिसएडवांटेजेस भी हैं और ये मेल और फीमेल सेक्स रेशो को बहुत इम्बैलेंस कर देते हैं सोसाइटी में। नंबर ऑफ मेल्स बहुत ज़्यादा है, नंबर ऑफ फीमेल्स बहुत कम है। Clear? Then next comes is the population growth. तो पॉपुलेशन को कैसे ग्रो हो रही है या कौन सी चीज़ें हैं जो पॉपुलेशन के रेट को डिटरमिन करती हैं, तो दो हैं। एक है बर्थ रेट, जो नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स पैदा हो रहे हैं, and the second one is the death rate, कितने इंडिविजुअल्स मर रहे हैं। अब अगर हम देखें तो कुछ टाइम पहले से आज जो हमारी मेडिकल कंडीशंस है ना वो बहुत बेटर हैं, अच्छे हॉस्पिटल्स हैं, अच्छी मेडिकल टेक्निक्स हैं, अच्छे डॉक्टर्स हैं। हर कॉर्नर, हर अगर आप घर से निकलो ना तो आपको बहुत सारे हॉस्पिटल्स, बहुत सारे क्लिनिक्स आपको देखने को मिल जाएँगे। तो उस केस में ना जो बर्थ रेट है, बर्थ रेट तो बढ़ ही रहा है लेकिन डेथ रेट जो है वो कम हो गया है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें डिटरमिन करती हैं पॉपुलेशन रेट को, पॉपुलेशन की ग्रोथ को। क्लियर? ये बहुत ही छोटा सा टॉपिक आपके बुक में दिया गया था और इससे क्वेश्चन भी पूछा गया है, ओके। तो क्योंकि पॉपुलेशन एक्सपैंड हो गई है तो हमारी जो लिविंग स्टैंडर्ड्स हैं, मतलब बर्थ रेट का इंक्रीज होना is not very good, but हाँ डेथ रेट का डिक्रीज होना is a positive point, right, कि हमारी मेडिकल फैसिलिटीज़ अच्छी हैं। तो पहले क्या होता था, व्हेन यूजुअली uh, जब एक फीमेल एक बेबी को पैदा करती थी तो वो घर पे होता था और बहुत सारे इन्फेक्शंस और बहुत सारे रीजंस की वजह से बच्चा और माँ दोनों ही मर जाते थे या कोई एक मर जाता था, ठीक है। तो अब वो चीज़ें इम्प्रूव हुई हैं, which is a good thing, लेकिन जिस लेवल पर पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है that is not good, ठीक है। तो उसमें पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा एक्सपैंड कर रही है, पॉपुलेशन एक्सपैंड कर रही है तो वही जो हमारी बेसिक नेसेसिटीज़ हैं उनमें कहीं ना कहीं हमें गिरावट देखने को मिल रही है। अब क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है तो खाना कम हो रहा है, रहने की जगह कम हो रही है, वहीं पर आ, मतलब जो बेसिक चीज़ें हैं वो नहीं मिल पा रही है, पॉवर्टी बढ़ रही है। तो लिविंग स्टैंडर्ड्स को इम्प्रूव करना इन सिचुएशंस में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो अब हम करेंगे कुछ क्वेश्चंस, तो बच्चे मुझे जल्दी से बताएँगे कि क्या आपको समझ आया, क्योंकि because this was the last topic और अब हम करेंगे कुछ क्वेश्चंस और उसके बाद हम करेंगे इस सेशन को ख़त्म और आप घर जाके पढ़ोगे इस चैप्टर को, ठीक है। Popul-, yes, the population is expanding. Thank you so much Ram Avatar. Okay, all right. तो चलो सबसे पहले है जो 2020 में क्वेश्चन पूछा गया था। So the growing size of the human population is a cause of concern for all people. The rate of birth and death in a population will determine its size. Reproduction is the process by which or, uh, organisms increase their population. So the process of sexual maturation for reproduction is gradual and take place while general body grows is still go-, growth is still going on. Some degree of sexual maturation does not necessarily mean that the mind or the body is re- ready for the sexual acts or for having, uh, and bringing to control the Size of the population. तो हमें ये एक टॉपिक दिया गया था, मतलब एक छोटा सा पैराग्राफ। अब हमें कुछ क्वेश्चंस को आंसर करना है। And the question is what are the list two common signs of sexual maturation in boys and girls. तो कॉमन साइंस बताने हैं जो बॉयज़ और गर्ल्स में होते हैं सेक्सुअल मैच्योरेशन के लिए। अ, अभी तो हम बोर्ड्स की तैयारी करा रहे हैं, ठीक है, ओके। तो, अ, प्यूबिक हेयर ग्रोथ और अंडर आर्म्स में या आर्म पिट्स में हेयर की growth, so this is common, uh, sign of sexual maturation, ठीक है, in both boys and girls. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the result of the reckless female foeticide. ये जो, uh, बहुत हायर लेवल पे जो पेट में ही अगर फीमेल चाइल्ड है तो उसको मार देना, तो उससे क्या हो रहा है? इससे जो लेड, अ, जो फीमेल की रेशो है वो कम हो रही है, इससे जो नंबर ऑफ फीमेल्स और मेल की सेक्स रेशो है उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क आ जा रहा है और इसी की वजह से सेक्सुअल अब्यूजेस हो रहे हैं, इसी की वजह से सेक्सुअल वायलेंस बढ़ रही है against women and children. So we need to maintain this ratio और यही एक रीज़न था जिसकी वजह से चाइल्ड मैरिजेस भी बहुत ज़्यादा, अ, प्रमोट हो रही थी। और साथ ही साथ जब बार-बार मदर के वूम में बच्चे को मारा जाता है तो उससे मदर की बॉडी पे भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। तो ये जो मैटरनल, अ, डेथ्स हैं ना, जो मैटरनल बॉडी में जो चेंजेस हैं या, अ, एक फीमेल बॉडी में मतलब वीकनेस आना, ठीक है, और एक फीमेल का इस टाइम पे मर जाना, तो this is all because of this female foeticide. Clear? Then C part is which contraceptive method changes the hormone balances in our body. तो कौन से वो, अ, अ, मेथड हैं, मतलब कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड हैं जो कि हार्मोन बैलेंस को चेंज करते हैं। तो बेसिकली हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स जैसे कि पिल्स का लेना, तो पिल्स में क्या होते हैं, हार्मोन्स ही होते हैं जो कि मेल और फीमेल गैमीट को मिलने नहीं देते हैं। Clear? Then next comes is write the two factors which determine the size of the population. तो मैंने बोला था ना ये इंपॉर्टेंट है, तो that is the birth rate and the death rate. Clear? तो आई होप ये क्वेश्चन आपको एकदम हुआ है क्रिस्टल क्लियर। तो अब हम आ जाते हैं एक और क्वेश्चन पे, and the question was what is contraception, list three advantages of adopting contraceptive method. तो कॉन्ट्रासेप्शन होता क्या है? कॉन्ट्रासेप्शन बेसिकली कुछ डिवाइसेस होते हैं या कुछ मेथड्स होते हैं जो कि प्रेगनेंसी को अवॉइड करने के लिए अडॉप्ट किए जाते हैं और इनके चार रीजंस होते हैं, चा-, चार रीजंस हैं इनको अडॉप्ट करने के, वो हम बताएंगे। सबसे पहले है कि किसी भी तरह कोई अनवांटेड प्रेगनेंसी है, मतलब कोई एक कपल है जिसको बच्चा नहीं चाहिए, तो उसके लिए, वो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स का यूज़ कर सकते हैं। दूसरा है, अगर कोई एक फैमिली है, एक कपल है जिसको ऑलरेडी एक या दो बच्चे हैं और उनको ज़्यादा नहीं चाहिए, उस केस में बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा है, ये जो फिज़िकल बैरियर्स है ना, जो हमने फर्स्ट मैकेनिकल और फिज़िकल बैरियर्स पढ़े थे, कॉन्डोम्स और डायफ्राम्स पढ़े थे, इनसे सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ेस के होने का खतरा बहुत कम हो जाता है। Then next is it helps in controlling the birth rate which is very important, क्योंकि बर्थ रेट कम होगा तभी तो पॉपुलेशन का ग्रोथ रेट जो है वो कम होगा और तभी हम अपना लिविंग स्टैंडर्ड इम्प्रूव कर पाएंगे। ठीक है, तो आई होप इतना आपको क्लियर हुआ है। Okay, so this was all for today. तो जल्दी से मुझे एक बार लिख के बताओ कि आपको सब कुछ समझ आया कि नहीं आया। Okay, you are Sakshi. So Sakshi, I hope आपको ये चैप्टर हुआ होगा क्रिस्टल क्लियर। और जिसको भी कोई डाउट्स है, you are most welcome to ask your doubts, जल्दी से पूछो। तो ओशो क्लास नाइन्थ की क्लास तो अभी हम ले नहीं रहे हैं क्योंकि अभी हम सिर्फ बोर्ड्स की तैयारी करा रहे हैं, तो हम टेंथ और ट्वेल्थ के ही टॉपिक्स ले रहे हैं। ठीक है, what is, what is contraception means? तो basically it is a process और it is a device और it is a method which is used to avoid unwanted pregnancies या टू अवॉइड प्रेगनेंसी, कि एक फीमेल को प्रेग्नेंट नहीं होने देना है तो उसके लिए कुछ मेथड्स, कुछ डिवाइसेस कुछ यूज़ किए जाते हैं। ठीक है, okay, thank you Virendra, thank you so much, thank you Ayush, thank you. So I hope पूरा चैप्टर आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। तो अब आपको क्या करना है, आपको इसको पढ़ना है अच्छे से, पूरे चैप्टर को, पूरी बुक की हर एक लाइन को अच्छे से पढ़ना है। और देखो वही क्वेश्चंस हैं जो आपको बहुत इजी वे में पूछे गए हैं, राइट। और ये चैप्टर सुपर डुपर इंपॉर्टेंट है, तो इजी भी है और कोई भी पॉइंट को मिस नहीं करना है। तो अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, जहां पर हम शुरू करेंगे अपना नेक्स्ट चैप्टर। तो तब तक जैसा कि आप जानते हैं, LearnoHub FREEhaiParBESThai।